हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं Maggi की बहुत ही टेस्टी रेसिपी। इसमें हम cheese का इस्तेमाल नहीं करेंगे और फिर भी ये बहुत ही टेस्टी लगती है। और चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक पैन में लगभग डेढ़ कप पानी गर्म किया है। पानी जब उबलने लगे तो इसमें Maggi डाल दें। तो यहाँ पर मैंने एक Maggi का पैकेट इस्तेमाल किया है। अब हम इसे दो मिनट के लिए अच्छे से पका लें। तो Maggi हमारी पक चुकी है, अब हम इसे निकाल लेते हैं। अब हम इसके ऊपर से थोड़ा सा ठंडा पानी डाल देते हैं और पानी को अच्छे से जब निकल जाए तब इसके ऊपर से हम लगभग एक चम्मच तेल मिला दें। तो पानी निकल गया है, अब हम इसमें Oil डाल देते हैं और इसे अच्छे से मिला दें। अब हम एक पैन में चार टीस्पून मक्खन लें। इसकी जगह पे आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें दो बारीक कटी हुई लहसुन की कलियाँ डाल दें और इसे लगभग इसका कच्चापन दूर होने तक अच्छे से पका लें। तो लहसुन पक चुका है। अब हम इसमें दो चम्मच Maida डाल दें और इसे मिलाकर अच्छे से भून लें इसे। इसको अच्छे से भूनना है जिससे इसमें का कच्चापन चला जाए। तो Maida भुन गया है। अब हम इसमें एक कप दूध डाल देंगे। तो दूध को थोड़ा थोड़ा करके डालना है और एक उसे लगातार चलाते जाना है। हमारी एक बढ़िया सी सॉस बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसमें जो हमने Maggi उबाल के रखी थी वो डाल देते हैं और साथ में Maggi मसाला और चुटकी भर नमक और साथ में थोड़े से Chilli flakes और अब हम इन्हें अच्छे से मिला देते हैं। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा दूध और डाला है और इसे अच्छे से मिला दें। तो हमारी बढ़िया सी Maggi बनकर तैयार हो गई है। आप भी घर पे ट्राई करिए और आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल को शेयर भी करें। और नेक्स्ट वीडियो में फिर एक बढ़िया सी रेसिपी लाते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।